So what's up guys, welcome to my YouTube channel. Guys आज की इस वीडियो में हम लोग कुछ इस टाइप का सीखने वाले हैं अडोबी After Effects के अंदर। वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है, जैसा कि आप लोगों ने वीडियो के स्टार्टिंग में भी देखा होगा। सो बेसिकली कुछ इस टाइप का आज हम सीन में compositing करने वाले हैं। And guys one more thing, इस वीडियो के अंदर जितने भी फुटेज का मैं यूज़ कर रहा हूँ उन सभी का लिंक मैंने अपडेट कर दिया डिस्क्रिप्शन में, आप लोग जाके डाउनलोड कर सकते हैं for practice purpose. So video को शुरू करते हैं। सो यहाँ पे मैंने फुटेज को इंपोर्ट कर लिया है। सबसे पहला स्टेप हम लोग क्या करने वाले हैं, हम करेंगे इसमें ट्रैकिंग। सो मैं क्या कर रहा हूँ, मैं यहाँ पे ले रहा हूँ एक new null object. So right click करेंगे, न्यू नल ऑब्जेक्ट, और इसके बाद मैं कर रहा हूँ सिलेक्ट अपनी मेन फुटेज को, और सिंपली मैं यहाँ पे गया ट्रैकर में। अगर आपको यहाँ पे ट्रैकिंग के ऑप्शन नहीं मिलते हैं सो आप जाओ विंडो में और यहाँ पे आपको मिलेगा ट्रैकर, ठीक है। इसके बाद मैं यहाँ पे सिंपली क्लिक कर रहा हूँ ट्रैक मोशन के ऊपर। गाइस आप लोग यहाँ पे ट्रैक कैमरा भी यूज़ कर सकते हैं, बट जब मैंने यहाँ पे ट्रैक कैमरा किया था तो मुझे यहाँ पे अच्छे रिजल्ट नहीं मिले, अच्छे पॉइंट्स नहीं मिले, बिकॉज यहाँ पे जो वाटर है मूविंग है। So that is the reason कि मैं यहाँ पे ट्रैक मोशन यूज़ कर रहा हूँ, बट हम यहाँ पे ट्रैक कैमरा भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। और इसके बाद मैं यहाँ पे ऑन कर रहा हूँ रोटेशन को, बिकॉज हमारे यहाँ पे सीन में थोड़ी बहुत रोटेशन भी है, थोड़ी बहुत नहीं रोटेशन है। इसके बाद सिंपली मैं क्या कर रहा हूँ, मैं यहाँ पे गया और मैं किसी दो पॉइंट को यहाँ पे कर रहा हूँ ट्रैक। सो सिंपली मैं यहाँ पे इससे इस वाले पॉइंट में कर रहा हूँ ट्रैक, समथिंग लाइक दिस, ठीक है, कुछ इस टाइप से। और एक पॉइंट मैं यहाँ पे कर रहा हूँ ट्रैक। आपको ऐसा पॉइंट देखना है जिसका कॉन्ट्रास्ट अच्छा खासा हो, ठीक है। जैसे मान लो यहाँ पे इस वाली पिक्सल का कॉन्ट्रास्ट अच्छा है और यहाँ पे ये सिर्फ एक यहाँ पे कलर कुछ इस टाइप से है, बाकी यहाँ पे जो इसके साइड के जो पिक्सल्स है वो डिफरेंट है, ठीक है। सो यहाँ पे ट्रैकिंग करने में ईजी हो जाता है। इसके बाद सिंपली आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक करना है एडिट टारगेट के ऊपर और यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है जो भी हमने यहाँ पे नल ऑब्जेक्ट क्रिएट किया था, सो दैट इसका जो ट्रैकिंग डेटा है वो नल ऑब्जेक्ट के ऊपर आ जाएगा। देन सिंपली आपको यहाँ पे करना है play, it means analyse forward. So basically यहाँ पे ट्रैक हो रहा है ये। इसके बाद मैं यहाँ पे सिंपली क्लिक कर रहा हूँ अप्लाई के ऊपर, देन ओके प्रेस करेंगे। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं डेटा यहाँ पे इसके ऊपर आ गया नल ऑब्जेक्ट के ऊपर, पोजीशन एंड रोटेशन। इसके बाद मैं यहाँ पे एक स्काई की यहाँ पे इमेज को लेके आ रहा हूँ कुछ इस टाइप से, और इसको मैं कर रहा हूँ साइज़ में इंक्रीज, एस प्रेस करेंगे और यहाँ पे मैं इसे कुछ इस टाइप से इंक्रीज़ कर रहा हूँ समथिंग लाइक दिस, और इसको यहाँ पे सेट कर रहे हैं। अभी मैं यहाँ पे इसकी ओपेसिटी को कर रहा हूँ जस्ट कम कर लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे इसकी प्रॉपर्टीज़ मिलती हैं ट्रांसफॉर्म की, और इसके अकॉर्डिंग यहाँ पे हम इसे सेट कर लेंगे। देन सिंपली मैं यहाँ पे इसको पेरेंट कर रहा हूँ नल ऑब्जेक्ट के साथ। सो आपको जस्ट इस वाले आइकन को पेरेंट करना है यहाँ पे इस नल के साथ, सो दैट क्या होगा, ये स्काई फॉलो करेगा इस नल ऑब्जेक्ट को कुछ इस टाइप से। थोड़ा सा आप इसको यहाँ पे सेट कर लो समथिंग लाइक दिस, ठीक है। अब गाइज इसके बाद अगर आपको सपोज दैट यहाँ पे ये वाले ऑप्शन नहीं मिलते पेरेंटिंग के, सो यहाँ पे राइट क्लिक करें कॉलम, देन यहाँ पे आपको सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे। इसके बाद मैं क्या कर रहा हूँ, मैं इतना पार्ट यहाँ पे कट कर रहा हूँ बिकॉज मुझे यहाँ पे इतना एडिशनल पार्ट नहीं चाहिए। तो मैं यहाँ पे सिंपली गया पेन टूल के ऊपर और मैं यहाँ पे जस्ट इतने पार्ट को यहाँ पे कर रहा हूँ कट, समथिंग लाइक दिस। आप यहाँ पे डिटेलिंग में काम कर सकते हैं, बट अभी मैं यहाँ पे वीडियो पर्पज़ से सो मैं यहाँ पे थोड़ा बहुत शॉर्टकट अप्लाई कर रहा हूँ, ठीक है। इसके बाद मैं वापस इसकी ओपेसिटी कर रहा हूँ हंड्रेड परसेंट। देन मैं यहाँ पे इसके मास्क में गया, इसे मैंने यहाँ पे कर दिया सब्सट्रैक्ट, ठीक है। देन यहाँ पे ओपन करेंगे मास्क की प्रॉपर्टीज़ और थोड़ा बहुत यहाँ पे फेदर अप्लाई कर लेते हैं अराउंड एट, ठीक है। सो कुछ इस टाइप से हमें यहाँ पे देखने को मिलेगा समथिंग लाइक दिस। यहाँ पे आप एक काम करो, इस मास्क को आप थोड़ा बहुत आगे शिफ्ट कर दो कुछ इस टाइप से, ठीक है। यहाँ पे जो स्काई को भी थोड़ा सा आप इधर ले आओ समथिंग लाइक दिस, और थोड़ा बहुत आप यहाँ पे इसकी प्रॉपर्टीज़ को चेंज कर सकते हो मास्क की। अब गाइज़ यहाँ पे हमें एक प्रॉब्लम यहाँ पे देखने को मिल रही है, वो ये है, यहाँ पे जो भी हमारा ये ऑब्जेक्ट है, जो भी हमारे यहाँ पे मेन कपल है, वो यहाँ पे बैकग्राउंड में शिफ्ट हो गया, ठीक है। सो इसको फिक्स कैसे करेंगे हम, सिंपली हमें यहाँ पे लेनी है एक डुप्लीकेट कॉपी अपनी मेन फुटेज की। सो एडिट में गए, डुप्लीकेट, और इसको मैं लेके आ रहा हूँ टॉप में। देन इसके बाद मैं यहाँ पे इसे रीनेम कर रहा हूँ जस्ट मास्किंग। अब हम क्या करेंगे, फर्स्ट फ्रेम में आते हैं, सिंपली मैं यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ रोटो ब्रश टूल के ऊपर और यहाँ पे आपको करना है डबल क्लिक, सो दैट हम यहाँ पे कॉम्पोजिशन पैनल से शिफ्ट हो जाएंगे लेयर पैनल के ऊपर। अब हम क्या करने वाले हैं, हम यहाँ पे इससे करेंगे जस्ट मास्किंग। अगर आपको नहीं पता रोटो ब्रश टूल कैसे यूज़ करते हैं, इसके रिगार्डिंग मैंने प्रॉपर वीडियो बना रखी है, मैं लिंक अपडेट कर दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप लोग देख सकते हैं। आपको सिंपली इसका अपर पार्ट आपको यहाँ पे करना है सिलेक्ट कुछ इस टाइप से, ठीक है। और जो भी आपका पार्ट है इस टाइप से इसे कर लेते हैं हम लोग समथिंग लाइक दिस, ठीक है। देन आपको यहाँ पे सिंपली प्रेस करना है पेज डाउन। इससे क्या होगा, हम लोग एक फ्रेम आगे फॉरवर्ड हो जाएंगे, आगे शिफ्ट हो जाएंगे। अब जितनी भी आपकी फुटेज है उसके अकॉर्डिंग आप इसे कर लेना मास्किंग। सो मैं आगे एक एक फ्रेम आगे शिफ्ट कर रहा हूँ पेज डाउन की हेल्प से।
सो यहाँ पे हमारा मास्किंग वाला पार्ट यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। इसके बाद सिंपली यहाँ पे क्लिक करेंगे फ्रीज के ऊपर। सो यहाँ पे ये बेसिकली फ्रेम को कटआउट करना शुरू कर देगा। सो यहाँ पे हमारे फ्रेम कटआउट हो चुके हैं। अब इसके बाद यहाँ पे आपको थोड़े बहुत इश्यू यहाँ पे देखने को मिलेंगे। सो आप इसको बेसिकली यहाँ पे इसको मैनेज कर सकते हो by using feather and contrast. अगर आपको लगता है फिर भी ये इश्यूज़ फिक्स नहीं हुए हैं, सो इन दैट टाइम आप जब इसको रोटो करोगे तो आप वहाँ पे परफेक्शन के साथ करना, अदरवाइज़ आप मोका प्रो यूज़ कर सकते हो फॉर मास्किंग एंड रोटो, ठीक है। बट इसको हम मैनेज कर लेंगे इन कलर करेक्शन। इसके बाद हम लोग क्या करने वाले हैं, हम लोग यहाँ पे क्रिएट करेंगे एक new solid. So right click करेंगे न्यू सॉलिड और यहाँ पे जस्ट मैं टाइप कर रहा हूँ ट्रैप कोड। देन मैं यहाँ पे गया इफेक्ट में और यहाँ पे आपको मिलेगा आर जी ट्रैप कोड और आपको सिंपली यहाँ पे क्लिक करना है पर्टिकुलर। सो बेसिकली मैंने प्लगइन को इंस्टॉल कर रखा है रेड जाइंट की, आप लोग भी प्लगइन को डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, बट ये प्लगइन पेड है, ठीक है। इसके बाद मैं क्या कर रहा हूँ अभी गाइस, जैसे मान लो यहाँ पे मैं कुछ फ्रेम आगे गया, इसको मैं कर लेता हूँ थर्ड या हाफ कर लेते हैं। सो, यहाँ पे हमें पार्टिकल्स कंप्लीटली यहाँ पे दिख रहे हैं एंड अगर मैं इसकी प्रॉपर्टीज़ को ओपन करता हूँ सो यहाँ पे पार्टिकल्स यहाँ पे अराउंड हंड्रेड है। सो, मैं यहाँ पे चाहता हूँ कि यहाँ पे जो पार्टिकल्स हैं वो एकदम स्टिल रहें, ठीक है। इट मीन्स ना वो बर्थ हो पार्टिकल्स की, ना पार्टिकल्स डेड हो। अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं पार्टिकल्स यहाँ पे बॉर्न हो रहे हैं और डेड हो रहे हैं, ठीक है। सो हम क्या करेंगे, जैसे मान लो मैं यहाँ पे आया और मैंने यहाँ पे एक की फ्रेम लगाई पार्टिकल सेकंड के ऊपर। इसके बाद मैंने प्रेस किया कीबोर्ड में page down for one frame forward, ठीक है, और यहाँ पे मैंने इसे कर दिया ज़ीरो, ठीक है। नाउ वी कैन सी हमें यहाँ पे कुछ इस टाइप से की फ्रेम्स देखने को मिलेगी। इसके बाद मैंने इस लेयर को टू पार्ट में डिवाइड कर दिया। मैं यहाँ पे सिंपली गया एडिट स्प्लिट लेयर। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं मैंने यहाँ पे की फ्रेम्स के ऊपर यहाँ पे इसको डिवाइड किया टू पार्ट्स में। इसको मैं कर रहा हूँ डिलीट। इसके बाद मैं इसको सिंपली यहाँ पे शिफ्ट कर रहा हूँ आगे की तरफ, समथिंग लाइक दिस, और इसको यहाँ पे कुछ इस टाइप से कर लेते हैं। नाउ इसके बाद क्या करेंगे, सिंपली मैं यहाँ पे गया इसके एमिटर टाइप में और मैं यहाँ पे इसे कर रहा हूँ बॉक्स, और यहाँ पे आपको मिलेगा एमिटर साइज। इससे मैं यहाँ पे कर रहा हूँ simply X Y Z individual, और यहाँ पे इसके जो साइज़ है इसे मैं कुछ इस टाइप से मूव कर रहा हूँ। इट मीन्स एक्स में स्प्रेड कर रहा हूँ, वाई में और जेड में, समथिंग लाइक दिस, ठीक है। और यहाँ से मैं इसको ऊपर की तरफ लेके जा रहा हूँ, बट अभी भी यहाँ पे हमारी वो प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुई है। सो अब हम लोग क्या करेंगे, सिंपली जाएंगे नीचे, यहाँ पे आपको मिलता है फिजिक्स और यहाँ पे आपको मिलेगा एयर, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। देन यहाँ पे आपको मिलता है एयर रेसिस्टेंस, आपको इसकी वैल्यू करनी है अराउंड ट्वेंटी फोर।
So now we can see कुछ इस टाइप से, बट अभी भी यहाँ पे थोड़े बहुत पार्टिकल्स मूव कर रहे हैं। सो, इसके बाद क्या करेंगे, यहाँ पे जाएंगे पार्टिकल्स के अंदर और यहाँ पे आपको मिलेगा लाइफ सेकंड, कि मतलब पार्टिकल्स की लाइफ कितनी होनी चाहिए। सो, यहाँ पे हम डिसाइड कर सकते हैं। इसे मैं कर रहा हूँ अराउंड 28, ठीक है। नाउ वी कैन सी यहाँ पे प्रॉब्लम यहाँ पे सॉल्व हो चुकी है। इसके बाद हम क्या करेंगे, मैं यहाँ पे आता हूँ फर्स्ट फ्रेम में और इन पार्टिकल्स को मैं कर रहा हूँ पेरेंट इज नल ऑब्जेक्ट के साथ। सो, हमें यहाँ पे कुछ इस टाइप से देखने को मिलेगा। अब हम लोग क्या करेंगे गाइज, मैंने यहाँ पे एक वीडियो बना रखी है। सो मैं इस वीडियो को कुछ इस टाइप से यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप कर रहा हूँ बैलून की। सो बेसिकली मैंने इस मॉडल को डाउनलोड किया था, उसके बाद मैंने यहाँ पे इसे एलिमेंट थ्री डी के अंदर मैंने यहाँ पे कुछ मूवमेंट दे रखी है इसे कुछ इस टाइप से, ठीक है। डोंट वरी, मैं आपको ये प्रोवाइड कर दूंगा। अब हम क्या करेंगे, सिंपली मैं यहाँ पे गया ट्रैप कोड के अंदर, देन यहाँ पे आपको जाना है पार्टिकल्स, और यहाँ पे मैं सिंपली क्लिक कर रहा हूँ पार्टिकल्स टाइप में स्प्राइट, ठीक है। इसके बाद सिंपली नीचे आएंगे और यहाँ पे आपको मिलता है टेक्सचर, और यहाँ पे हम लोग लेयर को कर रहे हैं यहाँ पे बैलून, ठीक है। बट अभी यहाँ पे एक प्रॉब्लम देखने को मिल रही है, तो हम इसको यहाँ पे फिक्स कर लेते हैं। इसके लिए मैं क्या कर रहा हूँ, अपनी बैलून लेयर को कर रहा हूँ सिलेक्ट, राइट क्लिक करेंगे प्री कंपोज, और यहाँ पे क्लिक कर रहे हैं मूव ऑल एट्रीब्यूट्स। देन मैं सिंपली इसके अंदर गया और मैंने यहाँ पे इसे कर दिया जस्ट कॉम्पोजिशन, कॉम्पोजिशन सेटिंग, और मैंने यहाँ पे इसे कर दिया 1920 की जगह 500 बाय 500, सो दैट जो भी प्रॉब्लम होगी वो सॉल्व हो जाएगी। और इसको मैंने शिफ्ट कर दिया यहाँ बीच में, इसे फुल कर लेते हैं। वापस आते हैं अपनी मेन कॉम में। अब इससे क्या फ़ायदा होगा, एक तो हमारी फाइल हैवी नहीं होगी उतनी और थोड़ी बहुत हमें इश्यूज़ देखने को नहीं मिलेंगे, ठीक है। हमारा पीसी यहाँ पे हैंग नहीं होगा, अगर आपकी पीसी की कॉन्फ़िगरेशन कम भी है तो ये काम कर जाएगा, ठीक है। अब मैं क्या कर रहा हूँ, सिंपली वापस गया और यहाँ पे वापस गया मैं पार्टिकल्स के अंदर, और पार्टिकल का साइज़ मैं कर रहा हूँ अराउंड 400, समथिंग लाइक दिस। और जो भी मेन हमारी यहाँ पे बैलून है उसे मैं कर रहा हूँ क्लोज, उसकी आइज़ को। इसके बाद अब मैं क्या चाह रहा हूँ गाइस, पार्टिकल्स यहाँ पे जो भी हमारे बैलून है वो नीचे से ऊपर जाएं। इट मीन्स जो भी बैलून होता है हमारा उसके जैसे रिएक्ट करें। इसके लिए मैं नीचे आया, यहाँ पे आपको मिलता है ग्रेविटी, और ग्रेविटी को मैंने यहाँ पे कर दिया अराउंड माइनस थर्टीन हंड्रेड, ठीक है। सो इससे क्या होगा, हमारे बैलून ऊपर की तरफ यहाँ पे जाएंगे, ठीक है। कुछ इस टाइप से आप देख सकते हैं बैलून यहाँ पे जा रहे हैं। अब यहाँ पे एक प्रॉब्लम और यहाँ पे देखने को मिल रही है, वो क्या है, साइड में यहाँ पे हमारे बैलून कट रहे हैं, ठीक है। इसका रीज़न क्या है मैं आपको बताता हूँ। अगर मैं यहाँ पे जाता हूँ ट्रैप कोड में और यहाँ पे क्लिक करता हूँ सॉलिड सेटिंग, सो अभी जो हमारी यहाँ पे विड्थ है वो है nineteen twenty by ten eighty. So हमें यहाँ पे इसकी विड्थ को बढ़ाना पड़ेगा, क्यों? सो दैट हमारे यहाँ पे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। सो मैं यहाँ पे सिंपली इसको आगे की तरफ शिफ्ट कर रहा हूँ कुछ इस टाइप से। सो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो प्रॉब्लम यहाँ पे सॉल्व हो गई, ठीक है। जब भी अगर आपको ऐसा इशू मिलता है तो आप इसकी वैल्यूज़ को बढ़ा सकते हैं, विड्थ एंड हाइट को, बट अभी हमें यहाँ पे हाइट की नीड नहीं है। Then okay press करेंगे। Now we can see यहाँ पे पार्टिकल्स नीचे से शिफ्ट कर रहे हैं ऊपर की तरफ कुछ इस टाइप से, ठीक है। अब इसके बाद हम लोग क्या करने वाले हैं, सिंपली मैं गया अपनी मेन फुटेज के ऊपर और मैं यहाँ पे गया इफेक्ट एंड प्रीसेट्स में और यहाँ पर जस्ट टाइप कर रहा हूँ मैं टिंट, और टिंट को इसके ऊपर कर रहा हूँ drag and drop something like this. और यहाँ पे जो भी इसका कलर है वाइट वाला, इसको मैं यहाँ पे जस्ट कर रहा हूँ अराउंड ब्लू। सो कुछ इस टाइप से मैंने यहाँ पे कलर कर लिया। इसके बाद मैं इसके ऊपर अप्लाई करने वाला हूँ सम कर्व्स कुछ इस टाइप से, और कर्व्स का जो भी यहाँ पे हाईलाइट पार्ट है मैं इसको कुछ इस टाइप से यहाँ पे कर रहा हूँ समथिंग लाइक दिस, ठीक है। इन दोनों को मैं यहाँ पे कर रहा हूँ सिलेक्ट, कंट्रोल सी से कॉपी कर रहा हूँ और अपनी मेन मास्किंग वाली लेयर के ऊपर कर रहा हूँ पेस्ट, कुछ इस टाइप से आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं इतने वाले पार्ट में, ठीक है। इसके बाद मैं यहाँ पे कर रहा हूँ थोड़ी बहुत colour correction. So right click करेंगे, न्यू एडजस्टमेंट लेयर, टॉप में लेके आते हैं। देन मैं इसके ऊपर अप्लाई करने वाला हूँ सम ग्लो कुछ इस टाइप से, और ग्लो के यहाँ पे जो भी प्रॉपर्टीज़ हैं इनको मैं यहाँ पे कर रहा हूँ कुछ चेंज कुछ इस टाइप से, समथिंग लाइक दिस। थोड़ा सा इसको स्प्रेड कर लेते हैं। इसके बाद मैं इसके ऊपर अप्लाई करने वाला हूँ सम लुमेट्रिक कलर कुछ इस टाइप से, और क्रिएटिव में गए, यहाँ पे मैं एक प्रीसेट यूज़ कर रहा हूँ। सो सिंपली मैं यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ S L bleach L D R, और यहाँ पे मैं इसकी इंटेंसिटी कर रहा हूँ अराउंड फोर्टी, और यहाँ पे इसका वाइब्रेंसी मैं कर रहा हूँ अराउंड फोर्टी या थर्टी फाइव कर लेते हैं। इसे हम कर लेते हैं माइनस में कर लेते हैं फोर्टी, ठीक है, कुछ इस टाइप से। इसके बाद यहाँ पे आप इसकी टोनिंग को भी थोड़ा बहुत चेंज कर सकते हैं। और मैं यहाँ पे गया विनिएट में गया और सिंपली मैंने यहाँ पे थोड़ा बहुत इसका विनिएट अमाउंट कुछ इस टाइप से यहाँ पे मैंने इंक्रीज़ कर लिया समथिंग लाइक दिस, ठीक है। वन मोर थिंग, अब गाइस हम लोग क्या करने वाले हैं, अपने यहाँ पे जो भी हमारी मेन फुटेज है स्काई की ये वाली, इसके ऊपर मैं अप्लाई करने वाला हूँ शाइन। सो यहाँ पे जस्ट टाइप कर रहा हूँ मैं शाइन। सो बेसिकली शाइन भी यहाँ पे प्लगइन है रेड जाइंट की। अगर आपको नहीं पता शाइन कैसे यूज़ करते हैं, इसके रिगार्डिंग भी मैंने वीडियो बना रखी है, सो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। अब मैं यहाँ पे गया कलराइज के ऊपर, मैंने यहाँ पे सिंपली इसे कर दिया वन कलर और यहाँ पे इसे मैं कर रहा हूँ वाइट।
देन सिंपली मैंने यहाँ पे इसकी प्रॉपर्टीज़ को ओपन किया प्री प्रोसेस, और थ्रेशोल्ड में आप इसका इंक्रीज कर रहा हूँ कुछ इस टाइप से, ठीक है, something like this, so that हमें यहाँ पे लाइट सिर्फ इतने वाले पार्ट में देखने को मिलेगी। इसके बाद मैं सिंपली यहाँ पे गया यूज़ मास्क में क्लिक कर रहा हूँ, ठीक है, और थोड़ा बहुत यहाँ पे इसका हम मास्क का एरिया अप्लाई कर रहे हैं समथिंग लाइक दिस, और इसकी जो रेज है इसे मैं यहाँ पे कर रहा हूँ अराउंड थ्री, ठीक है। Now see before and after, ठीक है। इसके बाद मैं यहाँ पे कर रहा हूँ सभी लेयर को सिलेक्ट कंट्रोल ए से, या तो आप यहाँ पे ड्रैग कर सकते हैं, राइट क्लिक करेंगे प्री कंपोज, और यहाँ पे टाइप कर रहा हूँ final comp, then okay press करेंगे। एक बार इसे प्ले कर लेते हैं। सो कुछ इस टाइप से हमारा यहाँ पे फाइनल आउटपुट रेडी है। गाइस आज की वीडियो के लिए बस इतना ही था। आई होप करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी हो, आपको वीडियो समझ में आई हो। गाइस अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं एंड बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। इसके अलावा कुछ भी डाउट्स होते हैं आपको वीडियो के रिगार्डिंग, आप लोग कमेंट कर सकते हैं। एंड गाइस आप हमें इंस्टाग्राम एंड आप हमारे फेसबुक पे हमें फॉलो कर सकते हैं। हम लोग वहाँ पे कुछ ना कुछ अपडेट करते रहते हैं अपने काम के रिगार्डिंग। तब तक के लिए guys take care, bye bye, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।